Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं खेल चिकित्सा के अंतर्गत First Aid यानी प्राथमिकउपचार क्या है इसके बारे में आज बता रही हूँ। दोस्तों, इसके पहले मैं पुनर्वास यानी Rehabilitation प्रोसेस क्या है, यानी कि चोट लगने के बाद पुनः पहले वाले स्थिति में आना पुनर्वास या Rehabilitation प्रोसेस कहलाता है। इसके बारे में पूर्व वीडियो में बता चुकी हूँ। दोस्तों, पुनर्वास यानी Rehabilitation प्रोसेस तीन प्रकार की होती है। पुनर्वास की तीन विधियां होती हैं: व्यायाम विधियां, मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधियां, चिकित्सा विधियां। व्यायाम विधियां, मनोवैज्ञानिक शिक्षण विधियां और चिकित्सा विधियों के बारे में बेसिक जानकारी मैं दे चुकी हूँ। और दोस्तों, व्यायाम विधियां दो प्रकार की व्यायाम होते हैं, सामान्य व्यायाम यानी जनरल एक्सरसाइज, विशिष्ट व्यायाम यानी स्पेसिफिक एक्सरसाइज। मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधियों में उसको आत्मविश्वास दिलाया जाता है। एंड तीसरा होता है चिकित्सा विधियां, जिसमें प्राथमिकउपचार, First Aid एंड Physiotherapy दो आते हैं। तो आज मैं प्राथमिकउपचार के बारे में बता रही हूँ दोस्तों, First Aid क्या होता है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं Physiotherapy के जितने ही पार्ट हैं, चाहे hydrotherapy, wax therapy, electrotherapy, magnetic therapy, जितने भी थेरेपी हैं उसके बारे में एक एक करके डिटेल में बताऊंगी। तो चलिए चलते हैं आज के टॉपिक प्राथमिकउपचार यानी First Aid क्या है। दोस्तों, First Aid यानी प्राथमिकउपचार शब्द का प्रयोग सबसे पहले सेंट जॉन एम्बुलेंस एसोसिएशन द्वारा किया गया। दोस्तों, प्राथमिकउपचार जैसा कि नाम से ही विदित है कि तीव्र चोटें यानी तुरंत लगने वाली चोटें या चोट लगने के तुरंत बाद जो सबसे पहले उपचार किया जाता है उसी को हम कहते हैं प्राथमिकउपचार यानी First Aid. इस प्राथमिकउपचार विधि में विधि में PRICES सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इससे पहले PRICE ओनली था, अब S जुड़ गया है। तो PRICES सिद्धांत का प्रयोग First Aid यानी प्राथमिकउपचार में किया जाता है। इसे थंब रूल भी कहा जाता है। तो थंब रूल किसे कहा जाता है? प्राथमिकउपचार यानी First Aid को। ये नहीं दिया रहेगा तो PRICES को थंब रूल कहा जाता है। PRICES सिद्धांत को थंब रूल कहा जाता है या प्राथमिकउपचार को या First Aid को। ठीक है, अब हम एक एक करके PRICES इनका एक एक करके मतलब क्या होता है। PRICES, P से तात्पर्य है प्रोटेक्शन यानी चोट लगे भाग का बचाव करना।
फिर होता है आर, आर से रेस्ट, यानी कि चोट लगे भाग को आराम, यानी 15 से 20 मिनट तक उसको रेस्ट देंगे। उसके बाद आता है आई, यानी आइस, यानी बर्फ, यानी चोट लगे भाग पर बर्फ का प्रयोग करना यदि उस पर कोई एलर्जी न हो तो। नेक्स्ट आता है सी, सी का मतलब होता है कंप्रेजन, यानी कि चोटिल भाग, यहाँ पे चोट लगा है उस भाग से पहले भाग को हृदय की तरफ वाले भाग की ओर दबाना, जिससे उस भाग का रक्त संचरण जो है रुक जाए, यानी जहाँ पे चोट लगा है वहां का रक्त संचरण रुक जाए, जिससे कम दर्द और सूजन भी कम हो। इसके लिए टॉनिक बैंडेज का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए किसका बैंडेज, किस बैंडेज का प्रयोग किया जाता है? टॉनिक बैंडेज का। इसके विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। कंप्रेजन में जब चोटिल भाग जहाँ पे होता है उसके पहले वाले भाग से हृदय की तरफ हम दबाते हैं तो ब्लड प्रेशर वहां पे रुक जाता है, कम दर्द होता है, कम सूजन होता है। इसके लिए हम किस बैंडेज का प्रयोग करते हैं? टोनिक बैंडेज का। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट आता है ई, ई से होता है इलेवेशन। इलेवेशन का तात्पर्य होता है उठाना, यानी कि चोटिल भाग जहां पे चोट लगा है उस भाग को हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना, जिससे हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाया जाता है। नेक्स्ट है एस, यानी सपोर्ट, यानी कि चोट लगे भाग को किसी चीज से सहारा देना जिससे कि वह ज्यादा हिले डुले न। यही होता है आपका PRICES पद्धति, जिससे हम सबसे पहले चोट लगने के बाद प्राथमिक उपचार करते हैं। यही पद्धति है। तो दोस्तों, जैसे कि फ्रैक्चर में लकड़ी, बांस की खपच्ची का प्रयोग उचित होता है, पहले करते थे लोग। यदि फ्रैक्चर जटिल हो तो तुरंत चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए, ये नहीं कि आप प्राथमिक उपचार ही करते रह जाएं। दोस्तों, एक ध्यान देने वाली बात यह है कि प्राथमिक उपचार के बाद भी यदि चोटिल अंग में दर्द का आभास ज्यादा हो तो स्टीरॉयडल इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। ये आपकी जानकारी में होना चाहिए किस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, स्टीरॉयडल इंजेक्शन का। तो दोस्तों, ये था आपका प्राथमिक उपचार यानी First Aid. तो First Aid में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? PRICES। एक एक वर्ड का आपने मतलब समझा और इसमें प्राथमिक उपचार या First Aid या PRICES पद्धति को या सिद्धांत को हम क्या कहते हैं? Thumb rule.
और इसमें कौन से बैंडेज का प्रयोग किया जाता है कंपेरिजन में, तो टोनिक बैंडेज का प्रयोग किया जाता है। और, और क्या क्वेश्चन बन सकता है, जब हमारा, जब चोट लगता है, चोट लगने के तुरंत बाद किस प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है, तो PRICES पद्धति, या वो नहीं दिया रहेगा तो First Aid, या वो नहीं दिया रहेगा तो प्राथमिकउपचार शब्द का प्रयोग होगा वहां पे। तो दोस्तों ये था आपका प्राथमिकउपचार First Aid के बारे में। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में Physiotherapy जो चिकित्सा विधियों का दूसरा प्रकार है, जो प्राथमिकउपचार के बाद की प्रक्रिया किया जाता है, उसके बारे में, जैसे कि आप हाइड्रोथेरेपी जो जल चिकित्सा होता है, वैक्स थेरेपी जो मोम से चिकित्सा किया जाता है, इलेक्ट्रोथेरेपी जो विद्युत चिकित्सा किया जाता है, इन सब के बारे में डिटेल में बताऊंगी एक एक करके। एंड दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।